Good morning M M third sem students. आज के लेक्चर में हम लोग देखने वाले हैं EYEDROPPER TOOL। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ये EYEDROPPER TOOL है। आ, ये आपको EYEDROPPER TOOL और इसके बारे में हम लोग देखने वाले हैं। तो बेसिकली ये क्या करता है, जैसे कि मुझे किसी विशेष कंपनी का कोई बैनर बनाना है या लोगो बनाना है तो हमें ना एग्जैक्टली वो ही कलर चाहिए रहता है उस बैनर में और किसी लोगो में। तो हम हमारे पास इस कलर पैलेट में अगर वो कलर मौजूद नहीं है तो हम करेंगे क्या, अगर कोई रेडीमेड फाइल है तो वहाँ से हम उस कलर को पिक कर सकते हैं। तो उसे कलर को पिक करके हमें कहीं पर फील करना है तो उस पर्पज़ से हम लोग इस EYEDROPPER TOOL का प्रयोग करते हैं। तो मान के चलते हैं आ, ये कोई शेप है और इसके अंदर सपोज़ ये वाला कलर है, आ, ये वाला कोई स्पेशल कलर है और उसको मुझे ये वाले एरिया में यदि फील करना है तो हमें कर हमें करना क्या है, ये एक EYEDROPPER TOOL है तो ये मैं सेलेक्ट कर लूँगा और जहाँ का पिक करना है वहाँ का मैं ऐसे क्लिक कर लूँगा सिंपली। तो और मुझे क्या करना है फिर फिल करने के लिए PAINT BUCKET TOOL होता है तो ये ले जाना है और इस तरीके से फिल कर देना है। सपोज़ मेरे पास कोई और कलर है, सपोज़ इसमें कोई और दूसरा कलर है, इसे इस कलर को पिक करके मुझे इसमें सपोज़ फिल करना है तो मैं करूँगा क्या, तो पहले तो मैं यहाँ से EYEDROPPER TOOL लूँगा, EYEDROPPER TOOL, ये कलर मैंने पिक कर लिया और यहाँ से मैं यूज़ कर लूँगा PAINT BUCKET TOOL और मुझे इसमें फिल करना है। तो इस तरीके से आ, कोई स्पेशल सिनेरियो में जहाँ पर हमें है ना प्रिंटिंग का प्रिंटिंग कलर का मिस मैच ना हो तो उस स्पेशल सिचुएशन में ये EYEDROPPER TOOL जो है हमें कलर को पिक करने के लिए यूज़ में आता है। सो बड़ा छोटा सा और सिंपल सा टूल है। सिंपली हमें एक जगह के कलर को पिक करना रहता है इसे। सपोज़ ये कलर को मुझे पिक करना है और इसे फिल करना है तो मैं यहाँ से पिक तो कर लिया हूँ, अब मैं PAINT BUCKET TOOL लूँगा और इस कलर को फिल कर दूँगा। तो सिंपल सा, बड़ा ही आसान सा और बहुत ही यूज़फुल टूल है। So thank you very much.